Hello my lovely viewers, welcome to my channel Bhook N Cook. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ garlic laccha paratha बनाने की रेसिपी। तो अगर आप भी रोज़ सादी रोटी खाकर बोर हो गए हैं तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत अमेजिंग और टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है दो कप गेहूं का आटा। इसमें नमक डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से। नेक्स्ट मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच तेल। इससे जो है आपके पराठे बहुत मुलायम बन के तैयार होंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पहले, और फिर जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं ना, ठीक उसी तरह आपको इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसका एक medium to hard dough ready कर लेना है। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं। तो एक साथ में बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालिए और इस तरह से आटा गूंद लीजिए। तो इस पर कुछ पंचेस लगा के इसे चिकना कर लेते हैं। तो देखिए पराठे के लिए मैंने आटा गूंद लिया है और इसे अब रख देते हैं दस मिनट के लिए। तब तक इसमें जो मिक्स हम अप्लाई करने वाले हैं बटर और garlic का, उसे रेडी कर लेते हैं। उसके लिए मैंने लिया है बटर, ये रूम टेम्परेचर पे बटर लिया है मैंने। इसमें garlic डाल देते हैं क्रश किया हुआ, या फिर आप बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ chilli flakes. इसे मिक्स कर लेते हैं। उप्स, इसमें हरा धनिया तो डालना भूल ही गए। तो चलिए अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देते हैं। मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। बस आपको और बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डालना है। अगर आपके पास ओरिगेनो है तो आप वो भी डाल दीजिए। और अब बस जो हमने आटा गूंदा था उसका मैंने इस तरह से लोई बना ली है। थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इसे बेलना शुरू करते हैं। जिस तरह से आप रोटी बेलते हैं ठीक उसी तरह से आपको इसे बेल लेना है। तो देखिए paratha बनाने के लिए मैंने इसे बड़ा साइज़ में बेल लिया है, क्योंकि हम इसका lachha paratha बनाएंगे तो आपको इसका बड़ा पूरा फुल साइज़ में इसे बेलना है। और फिर जो मिक्सचर हमने बनाकर रखा था butter, garlic और chilli flakes का, उसे आप ब्रश के हेल्प से या फिर इस तरह से स्पून के हेल्प से अप्लाई कर दीजिए पूरी रोटी पर। और थोड़ा सा मैं इसमें हरा धनिया और डालूंगी। तो देखिए इस तरह से आप भी garlic laccha paratha ज़रूर बनाइए। और बस अब आपको इसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने का प्रोसेस भी बहुत ईजी है। आगे करके आपको पीछे के साइड आना है। जिस तरह से बच्चे पेपर फैन बनाते हैं ठीक उसी तरह आपको फोल्ड करना है। तो देखिए इसे फोल्ड करना भी बहुत इजी है। तो अगर आपको garlic bread खाने का मन है और ब्रेड को बेक करना बहुत लेंथी प्रोसेस हो जाता है, तो आप भी इस तरह से इस पराठे को ट्राई कीजिए और बस इसे फोल्ड करके सेंटर में डाल दीजिए और फिर फिंगर्स के हेल्प से इसे प्रेस कर दीजिए।
और अब बस आपको इस पर थोड़ा सा सूखा आटा अप्लाई करना है और फिर हम इसे रोल कर लेंगे। तो रोल करते हुए आपको ध्यान रखना है, आपको बहुत ज़्यादा इस पर प्रेशर अप्लाई नहीं करना है। हल्के हाथों से हम इसे बेल लेंगे और इसे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है क्योंकि paratha थोड़ा सा रोटी से मोटा ही होता है। और हमने पैन पे इसे डाल देना है और इसे बस एक से दो मिनट के लिए हम सेकेंगे और फिर पलट लेंगे। अब इस पर मैं थोड़ा सा तेल अप्लाई करके इसे सेकूंगी। आप चाहें तो इसे घी से भी सेक सकते हैं। और वैसे तो आपको इसमें तेल ज़्यादा डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसमें ऑलरेडी butter अप्लाई किया है, जिसकी वजह से ये काफ़ी मुलायम और ऊपर से क्रिस्पी बनेंगे। तो जैसे ये पकता जाएगा आप देख सकते हैं इसके लेयर्स कितनी अच्छी तरह से खुल कर आए हैं। तो आप इसे दो से तीन बार पलट पलट कर सेक लीजिए। तो देखिए हमारा garlic laccha paratha बनके तैयार हो गया है। इसी तरह मैं दूसरा भी बना लूँगी। तो बस सेम प्रोसेस आपको करना है, तवे पर डाल के इसे सेक लेना है, दो से तीन बार इसे पलट लेना है। और फिर अगर आप चाहते हैं इसका टेस्ट और ज़्यादा एनहांस करना है तो आ, आप इसे घी से भी फ्राई कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि जब भी मेरी कोई लेटेस्ट वीडियो आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन पहले मिल सके। तो देखिए हमारा garlic laccha paratha बनके तैयार हो गया है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगा। आप इसे दही के साथ, केचप के साथ सर्व कर सकते हैं और इसे खाने के लिए किसी भी सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं है, ये इतने डिलीशियस लगते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए।